आज हर स्किन प्रॉब्लम के लिए हज़ारों फेस मास्क मौजूद है पर कभी-कभी हम कन्फ्यूज हो जाते हैं कि किस प्रॉब्लम के लिए कौन सा इंग्रीडियन्ट यूज करें तो हम लाए है मास्क की ये लिस्ट जिससे आप हर त्वचा की तकलीव को आसानी से सॉल्फ कर सकते हैं मिक्स करें एक टी स्पून वेच्टिबल ग्लिसरीन, दो विटमिन E कैपस्यूल और थोड़ा सा अलोवेरा जेल ग्लिसरीन नमी को सील करके चहरे को हाइड्रेटेड रखता है विटमिन E ओल जूरियो और बढ़ती उम्र को दीमा करता है और अलोवेरा जेल में अंटी इंफ्लामेटोरी प्रॉपरटीज होती है ये मास्क आपकी त्वचा के लिए इतना सौम्य है कि आप इसे राद भर लगा कर सो सकते है शुरू करें 1.5 टेबल स्पून नारियल तेल और 1.5 टेबल स्पून आलोवेरा जेल से इसमें मिक्स करें 2 टेबल स्पून बेंटोनाइट क्ले हमारे मास्क का स्टार इंग्रीडिंट है जो त्वचा के एक्स्ट्रा ओयल को दूर करने और पोर्स को साफ रखने में मदद करता है अब थोड़ा सा चार्कोल पाउडर डाले जो हमारा दूसरा स्टार इंग्रीडिंट है अब इसमें थोड़ी ग्रीन टी डाले और पेस्ट बना ले अक्नी फ्री त्वचा के लिए इस मास को हफते में एक बार लगाए इसे सूखने तक लगाए रखे और फिर गीले कपड़े से पोच ले आदा कप किसा हुआ पपाया और एक टी स्पून शहद को मिला ले पपाया में अलफा हाइड्रोक्सी आसिड्स होते हैं जो त्वचा के डेट सेल्स को डिजॉल्व करके निखरी त्वचा देते हैं और शहद बैक्टीरिया को नश्ट करने में मदद करता है चमकतार त्वचा के लिए मास्क को चहरे पर हफ़ते में एक या दो बार 20 मिनिट तक के लिए लगाए और धो दे कुछ संत्रे के चिलके को माइक्रोवेव करके सुखा ले जब तक वो कड़क ना हो जाए अब इसे पाउडर फॉर्म में क्रश कर ले और एक टेबल स्पून पाउडर के साथ एक टेबल स्पून दही मिक्स कर ले संत्रे में विटमिन C होता है जो की पिग्मेंटेशन दूर करता है और दही का लाक्टिक आसिड गहरे स्पॉट्स को हलका करने और कॉलिजिन बढ़ाने में मदद करता है इस मास्क को हफते में एक बार 15-20 मिनट तक लगाए और धो ले याद रहे कि विटमिन C आपकी त्वचा को सूरज के किरनों से सेंसिटिव बना सकता है इसलिए बहतर होगा कि ये मास्क सोने से पहले लगाए मिक्स करे आधा मैश्ट केला एक टेबल स्पून शेहद और एक टेबल स्पून बेकिंग सोडा केले में मौजूद बिटमिन्स त्वचा में नमी लाते हैं और इसे शेहद में मिलाने से इसके गुन दुगने हो जाते हैं इनमें बेकिंग सोडा मिलाने से ये नाच्रल एक्सफोलियन की तरह काम करेंगे हफते में एक बार 10 मिनिट के लिए लगाए और हलके से रब करते हुए धोले एक्सट्रा एक्सफोलियेशन और हेल्दी तवचा के लिए अब आपको मालूम है किस तरह का मास्क किस प्रॉब्लम के लिए लगाना है और कैसे ये आपके तवचा के लिए चमतकारी हो सकता है अंटल नेक्स ताम स्टे तून और से ग्लमर्स